नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for public service commission में। इंडियन नेवी इंडियन नेवी के द्वारा एक नया नोटिफिकेशन निकाला गया है और जो पोस्ट निकाली गई है वो ten plus two BTech BTech cadet entry की जो पोस्ट है उसके ऊपर नोटिफिकेशन निकाला गया है। इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर हम कंप्लीट डिटेल जानने वाले हैं। कैडेट एंट्री स्कीम जो दो हज़ार चौबीस है उसकी क्या क्या एलिजिबिलिटी रखी गई है, क्या क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन रखी गई है, क्या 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 कुछ इसका सिलेक्शन प्रोसेस रह सकता है, कब से इसके ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट होंगे, लास्ट डेट क्या रहने वाली है, एवरीथिंग डिटेल हम इस वीडियो के अंदर जानने वाले हैं। तो अगर आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई करने वाले हैं तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें, आपके सारे जितने भी डाउट हैं वो सारे दूर कर दिए जाएंगे। फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देख लीजिएगा, इंडियन the Indian navy के द्वारा ये नोटिफिकेशन निकाला गया है। Ten plus two BTech cadet entry scheme permanent commission course commencing January दो हज़ार पच्चीस के लिए ये नोटिफिकेशन निकाला गया है। उसके बाद हम आगे आ जाएंगे और ये जो इम्पोर्टेंट डेट देख लेते हैं। डेट ऑफ ओपनिंग की बात करें तो छह जुलाई दो हज़ार चौबीस से इसके आज से ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। और जो लास्ट डेट रखी गई है तो यहाँ पे लास्ट डेट देख लीजिएगा, बीस जुलाई दो हज़ार चौबीस रखी गई है। तो बहुत जल्दी आपकी जो लास्ट डेट है वो रखी गई है। समय से आप अपना फॉर्म ऑनलाइन फॉर्म भर के इसकी तैयारी में लग जाइएगा। काफ़ी गोल्डन अपॉर्चुनिटी होती है, गैजेटेड ऑफिसर की ये पोस्ट होती है और ये जो इंडियन नेवी के अंदर होती है। उसके बाद हम आगे की देख लेते हैं थोड़ा सा और क्या कुछ इसके अंदर दिया गया है। उसके बाद यहाँ पे पहले पॉइंट में कहा गया है, थोड़ा सा आप देख लीजिएगा, थोड़ा सा स्क्रीन अक्षर थोड़े छोटे हैं तो कोई बात नहीं, मैं बता देता हूँ पढ़ के। Application are invited from unmarried man and women candidate fulfil the condition of nationality as laid down by the government of India for becoming permanent commissioning officer in executive and technical branch under ten plus two B Tech cadet entry scheme after undergone four year B Tech course in the uh, prestigious Indian Naval Academy Ezhimala. तो ये इंडियन नेवी एजिमाला के लिए रिकमेंड किया गया है दो हज़ार पच्चीस जनवरी के लिए। अनमैरिड मेल और फीमेल इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं, ऐसा यहाँ पे बताया गया है। Ten plus two BTech cadet entry scheme ये निकाली गई है। उसके बाद वैकेंसी और एज की हम बात कर लेते हैं। यहाँ पे देख लीजिएगा, टू नंबर में यहाँ पे कहा गया है, टू नंबर पे कहा गया है वैकेंसी एंड एज की यहाँ पे बात करें तो देख लीजिएगा। ब्रांच की बात करें तो एग्जीक्यूटिव टेक्निकल ब्रांच की ये पोस्ट निकाली गई है, यानी कि कार्यकारी और टेक्निकल की जो ब्रांच होती है उसके अंदर आपको रिकमेंड किया जाएगा। टोटल वैकेंसी की बात करें तो चालीस वैकेंसी इसके अंदर निकाली गई है। और जेंडर की बात करें तो मैन एंड वुमेन दोनों इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन maximum eight vacancy for women, तो चालीस में से आठ वैकेंसी महिलाओं के लिए यहाँ पे रखी गई है। एज की बात करें तो यहाँ पे देख लीजिएगा, बोर्न बिटवीन दो जुलाई दो हज़ार पाँच एंड एक जनवरी दो हज़ार आठ, बोथ डेट्स इंक्लूसिव। तो या तो आपका जन्म दो जुलाई दो हज़ार पाँच को होना चाहिए, या फिर आपका जन्म एक जनवरी दो हज़ार आठ को होना चाहिए, या फिर जो आपका जन्म है इन दोनों डेट्स के बीच में होना चाहिए, तो आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर पाएंगे। उसके बाद हम देख लेते हैं, ठीक है, उसके बाद हम देख लेते हैं यहाँ पे नोट में कहा गया है only one application to be filled by the candidate. तो एक जो कैंडिडेट है वो एक ही फॉर्म अप्लाई करेगा। Vacancy are indicated para two tentative may be changed. तो ये बताया गया है जो पारा टू में वैकेंसी दी गई है वो घटाई बढ़ाई जा सकती है, टेंटेटिव है। उसके बाद एलिजिबिलिटी कंडीशंस को देख लेते हैं। यहाँ पे एलिजिबिलिटी कंडीशन में कहा गया है कि passed senior secondary examination ten plus two और its equivalent examination from any recognized board with at least, यहाँ पे देख लीजिए, with at least seventy percent aggregate mark in physics, chemistry and mathematics P C M and at least fifty प्रतिशत मार्क इन इंग्लिश। तो ये यहाँ पे बताया गया है कोई भी बच्चा जो टेन प्लस टू पास है, टेन प्लस टू पास होना चाहिए या फिर इसके इक्विवेलेंट होना चाहिए, साथ में आपके पास सत्तर परसेंट मार्क होनी चाहिए और पी सी एम मतलब P C M physics chemistry math में होनी चाहिए और पचास प्रतिशत मार्क आपके इंग्लिश में होनी चाहिए। तो ये अगर आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है तो आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद हम आगे देख लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे कहा गया who who can apply में कहा गया कौन इसके लिए अप्लाई कर सकता है। Candidate who have appeared for J E E Mains दो हज़ार चौबीस exam for B E B Tech call up service selection board S S B will be issued on the basis of J E E Mains India common rank list C R L दो हज़ार चौबीस पब्लिश्ड बाय एन टी ए। तो ये यहाँ पे बताया गया है कि उम्मीदवार मतलब जो कैंडिडेट है जो जेई मुख्य परीक्षा दो हज़ार चौबीस बीई बीटेक के लिए उपस्थित हुए थे, मतलब जिन्होंने वो परीक्षा दी थी, सर्विस सिलेक्शन बोर्ड एसएसबी के लिए call J E E Mains call all के आधार पर जारी की जाएगी, मतलब जो रैंक था उनके आधार पर जारी की जाएगी। Indian common rank list C R L दो हज़ार चौबीस एन टी ए द्वारा जो प्रकाशित की गई थी, ये यहाँ पे बता दिया गया है। उसके बाद यहाँ पे ये कहा गया है कि medical standard relaxation height and weight tattoo, ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है W W dot join Indian navy dot G O V dot in. इसी के ऊपर ये जो मेडिकल स्टैंडर्ड और जो हाइट से रिलेटेड पॉइंट्स हैं वो सारे यहाँ पे बता दिए गए हैं, तो यहाँ यहाँ से आप देख सकते हैं। उसके बाद सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो ए पॉइंट में कहा गया है naval headquarter reserve the right to fix the cut off short listing application for S S B based on J E E Mains all candidate common rank list C R L दो हज़ार चौबीस। All candidate are requires for their rank as per common rank list C R L. The application S S B interviews for shortlist candidate will schedule Bangalore, Bhopal, uh, Kolkata, uh, Visakhapatnam from September दो हज़ार चौबीस onward। तो ये यहाँ पे बताया गया है कि इस पॉइंट्स के अंदर बताया गया है कि जो नौसेना मुख्यालय के पास J E E mains all India common rank list के आधार पर एस एस बी के लिए आवेदन की शॉर्ट लिस्टिंग के लिए कट ऑफ तय करने का जो अधिकार है वो सुरक्षित है। उम्मीदवारों को आवेदन में common rank list C R L के अनुसार अपनी रैंक भरनी होगी। शॉर्ट लिस्ट किए गए उम्मीदवारों के लिए जो एस एस बी का साक्षात्कार है, मतलब जो आपका इंटरव्यू लिया जाएगा एस एस बी का, वो बेंगलोर, भोपाल, कोलकाता में निर्धारित किए जाएंगे सितंबर दो हज़ार चौबीस से विशाखापत्तनम में। तो ये जानकारी यहाँ पे बताई गई है। उसके बाद हम आगे देख लेते हैं अगर को और कुछ इसके अंदर बताया गया है तो। उसके बाद इसके सेकंड पॉइंट को भी देख लेते हैं हम। सेकंड पॉइंट में कहा गया है, बी में बी में कहा गया short list candidate will be informed about the selection for S S B through email S M S provided by candidate their application form. तो ये बी के अंदर, बी पॉइंट के अंदर इनके द्वारा ये बताया गया है कि मैं अभी बता देता हूँ आपको, शॉर्टलिस्ट किए गए उम्मीदवारों को, जो मतलब शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे कैंडिडेट, एस एस बी साक्षात्कार के लिए उनके चयन के बारे में ईमेल और एस एम एस के माध्यम से सूचित कर दिया जाएगा। मतलब जिन भी बच्चों को एस एस बी के लिए सेलेक्ट किया जाएगा उनको ईमेल या फिर एस एम एस के द्वारा जो भी आप फॉर्म भरेंगे उसमें रजिस्टर्ड ईमेल होगी आपकी, या फिर जो आप नंबर प्रोवाइड करवाएंगे तो वो एक्टिव नंबर प्रोवाइड करवाना, क्योंकि जो आगे की प्रोसेस होगी वो उन्हीं नंबर और ईमेल पर प्रोवाइड करवाई जाएगी। उसके बाद हम आगे आ जाएंगे, आगे देख लेते हैं अगर कुछ और जानकारी दी गई है तो। ये थोड़ा सा यहाँ पे कहा गया है सी पॉइंट के अंदर change for S S B examination centre examination interview not be permissible under. तो ये जो आपका इंटरव्यू एस एस बी वगैरह जो सेंटर दिए जाएंगे बोर्ड के द्वारा, तो वो चेंजेबल नहीं होंगे, तो वो वही रहेंगे, सेम रहेंगे। उसके बाद हम मेरिट लिस्ट की यहाँ पे बात कर लेते हैं। Question number point number seven में यहाँ कहा गया है, ये देख लीजिएगा, Merit list would be prepared based on S S B mark. तो ये जो मेरिट लिस्ट आपकी बनाई जाएगी वो एस एस बी जो आपका इंटरव्यू लिया जाएगा उसी के बेस के आधार पर बनाई जाएगी। Declared fit in medical examination, जब आप मेडिकल फिटनेस में फिट हो जाएंगे, मतलब जो आपका मेडिकल लिया जाएगा उसमें जब आपका फिट फिट पूरा कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद जो आपकी लिस्ट बनाई जाएगी एस एस बी के मार्क के आधार पर। Appointment subject to police verification, character verification, उसके बाद जो आपका जो पुलिस वेरिफिकेशन है वो करवाई जाएगी और करेक्टर वेरिफिकेशन है वो करवाई जाएगी, ये यहाँ पे बता दिया गया है। और उसके बाद हम देख लेते हैं यहाँ पे ट्रेनिंग की बात की गई है, तो ट्रेनिंग में कहा गया है एट पॉइंट में selected candidate will be indicated candidate for the four year B Tech course in applied electronics communication engineering, mechanical engineering और electronics communication engineering as per naval recruitment on Compilation of the course B Tech degree will be awarded Jawaharlal Nehru University J N U. Distribution of cadets against executive and technical branch engineering and electrical will be per extract policy. तो ये इसके अंदर ट्रेनिंग के अंदर इनको बताया गया है। चयन जो चयन चयनित उम्मीदवार होंगे, मतलब जिनको सेलेक्ट कर लिया जाएगा, उनको applied electronics and communication engineering, mechanical engineering या इलेक्ट्रॉनिक्स एंड एंड में चार साल के बीटेक कोर्स के लिए कैडेट के रूप में शामिल किया जाएगा। नौसेना की आवश्यकताओं के अनुसार संचार इंजीनियरिंग, मतलब जो टेलीकॉम कॉम होता है, कोर्स पूरा होने पर जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय के द्वारा बीटेक डिग्री प्रदान की जाएगी। मतलब जब आप अपना कोर्स कंप्लीट कर लेंगे तो जे एन यू के द्वारा आपकी जो डिग्री है वो आपको दी जाएगी। कैडेट का वितरण कार्यकारी और तकनीकी शाखा इंजीनियरिंग और इलेक्ट्रिकल के बीच मौजूदा नीति के अनुसार होगा। तो ये बताया गया है। उसके बाद हम आगे देख लेते हैं और कुछ दिया गया है तो बी पॉइंट को भी देख लेते हैं एक बार। बी पॉइंट में क्या कहा गया है, the entire cost of training including books and reading material will be become by the Indian Navy. The candidate will also provide the entire clothing and messing. तो ये बी पॉइंट में कहा गया पुस्तक पुस्तक होंगी जो आपकी जो बुक लगेंगी जब आपका कोर्स स्टार्ट हो जाएगा चार साल का, उसमें जितनी भी बुक लगेंगी, बुक की सामग्री लगेंगी, जितना भी मटेरियल लगेगा सहित प्रशिक्षण, मतलब जो आपकी वो होगी ट्रेनिंग होगी, उसकी पूरी लागत जितना भी कॉस्ट होगी वो भारतीय नौसेना के द्वारा दी जाएगी, या फिर भारतीय नौसेना आप अपने खर्च पर वो सारी खर्चा उठाएगी। कैडेट को उचित पोशाक और भोजन भी उपलब्ध करवाया जाएगा। मतलब जो कैंडिडेट होंगे, जो सेलेक्ट होंगे, उनको कपड़े भी इंडियन नेवी के द्वारा जाएंगे दिए जाएंगे, और जो भोजन होगा, खाना होगा, वो भी इंडियन नेवी के द्वारा ही प्रोवाइड करवाया जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट नोटिस नोटिस था, मतलब नोटिफिकेशन था। अब how to apply में कहा गया कैसे आपको अप्लाई करना है, तो ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है W W dot Indian Navy dot G O V dot in. तो ये इसी पर जाकर आपको अपना ऑनलाइन फॉर्म भरना है। तो आगे तो ज़्यादा कोई जानकारी नहीं है। तो ये एक नोटिफिकेशन है जो इंडियन नेवी के द्वारा जारी कर दिया गया है बीटेक कैडेट एंट्री वालों के लिए दो हज़ार जनवरी दो हज़ार पच्चीस के लिए चालीस पोस्ट इसके अंदर निकाली गई है, जिसकी आठ महिलाओं की पोस्ट रिजर्व रखी गई है। इसके ऑनलाइन फॉर्म छः जुलाई से स्टार्ट हो चुके हैं और लास्ट डेट बीस जुलाई रखी गई है। समय से आप अपना फॉर्म फिलअप कर लीजिएगा और एस एस बी की तैयारी में लग जाइएगा। अगर आपको अप्लाई ऑनलाइन लिंक चाहिए होगा तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता दीजिएगा, मैं टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दूंगा। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन बटन को टैप कर लीजिएगा ताकि समय पर आपको सारी नोटिफिकेशन मिलती रहे। यूट्यूब में हमें फॉलो करते हैं तो प्लीज़ हमारा टेलीग्राम ग्रुप जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारी नोटिफिकेशन, सारी अपडेट सब कुछ वहाँ पर बता दिया जाता है। इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।